हेलो गाइस, स्वागत है आपका Amrita cuisine में और मैं आज आपके साथ egg roll की recipe share कर रही हूँ। ठेले स्टाइल egg roll की रेसिपी, तो इसे ज़रूर TRAI kijiye. तो चलिए रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए एक Bowl ली हूँ और इसमें मैं एक कटोरी गेहूँ का आटा डाल रही हूँ और उसी कटोरी से एक कटोरी मैं मैदा डाल रही हूँ। आप चाहे तो केवल गेहूँ का आटा या केवल मैदा में इस रेसिपी को बना सकते हैं। अभी मैं इसमें डाल रही हूँ तेल एक चम्मच और मैं इसमें डालूँगी नमक। मैं इसमें वन फोर चम्मच नमक डाल रही हूँ और इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेना है। इसमें बहुत ज़्यादा तेल बिल्कुल नहीं डालिएगा। अभी मैं इसमें पानी डालकर इसका डो लगा लूँगी। जैसे रोटी बनाने के लिए डो लगाते हैं ना, वैसे ही डो लगाना है। हमें ना बहुत ज़्यादा हार्ड डो चाहिए, सॉफ्ट डो रहना है, तभी जो रोटी है ना वो बहुत ही बढ़िया बनेगा रोल के लिए। अभी मैं इसे इसी तरीके से गूँथ लूँगी, जैसे रोटी बनाने के लिए गूँथते हैं नॉर्मली उसी तरीके से इस आटे को लगाना है। लेकिन हाँ, अच्छे से इसको गूँथना है। देख सकते हैं मैं इसे इस तरीके से अच्छे से मिक्स करते हुए आटे को बिल्कुल अच्छे से गूँथ लूँगी। देखिए मैं इसे बिल्कुल अच्छे से गूँथ ली हूँ। अभी मैं इसे सेट होने के लिए रख दूँगी दस मिनट के लिए। दस मिनट हो चुका है, आटा जो है ना अच्छे से सेट हो चुका है। अभी मैं इसे अच्छे से मिक्स कर लूँगी और इसे दो टुकड़ों में डिवाइड कर लूँगी और इसे छोटे-छोटे लोई में तोड़ लूँगी। आप चाहे तो इसका साइज़ को थोड़ा बड़ा कर सकते हैं। मैं एक रोल में एक ही अंडा का यूज़ कर रही हूँ। आप चाहे तो दो अंडे से भी रोल को बना सकते हैं। अगर दो अंडे से बनाइएगा तो रोटी का जो साइज़ है ना थोड़ा बड़ा रखिएगा। मैं सारे लोई को इस तरीके से चौड़ा कर रही हूँ, जिससे बेलने में ना बहुत ही जल्दी बेल जाता है, बहुत ही आसानी होती है। देखिए मैं सारे लोई को इस तरीके से चौड़ा कर रही हूँ, चिकना करते हुए। अभी सारे लोई को मैं चौड़ा बना ली हूँ। अभी मैं इसे बेल लूँगी। इसके लिए एक चकला ली हूँ, थोड़ा सा सूखा मैं आटा ली हूँ, जिसमें इस तरीके से लोई को डीप करूँगी और इसे बेलूँगी। और इसे बहुत ज़्यादा ना पतला ना बहुत ज़्यादा मोटा बेलना है, जैसे रोटी बनाने के लिए बेलते हैं बिल्कुल वैसे ही बेलना है। देख सकते हैं इसी तरीके से मैं बेल रही हूँ। अगर आप केवल मैदा का बना रहे होंगे तो थोड़ा बड़ा बेलिएगा, क्योंकि वो ना जैसे ही आप उसको चकले से हटाइएगा तो वो थोड़ा सा सिकुड़ जाता है, तो वो थोड़ा मोटा हो जाएगा। लेकिन मैं इसमें गेहूं का भी आटा डाली हूँ, तो देख सकते हैं मैं इस तरीके से इसे रोटी बनाती हूँ। जैसे ही मैं बेल ली हूँ अच्छे से, देखिए ना बहुत ज़्यादा पतला है ना बहुत ज़्यादा मोटा है, इसी तरीके का हमें रोटी के लिए चाहिए। और मैं एक और आपको बेल के दिखा देती हूँ। जैसे रोटी बनाने के लिए बेलते हैं बस वैसे ही इसे बेलना है। थोड़ा सा आटा जो है ना सूखा आटा लगाने से रोटी बहुत ही बढ़िया बेल जाएगा, चिपकेगा बिल्कुल नहीं। देख सकते हैं मैं इसे एकदम बेल ली हूँ बढ़िया से।
अभी अच्छे से बिल चुका है। रोटी को सेकने के लिए गैस पे तवे को चढ़ा दी हूँ। तवा गरम हो चुका है। हाई फ्लेम पे हमें रोटी को सेकना है। अभी मैं इसमें लगा रही हूँ तेल। तेल को अच्छे से फैलाते हुए इसमें लगा लेना है। रोटी को हाई फ्लेम पे सिकने देना है। दोनों साइड ना अच्छे से तेल को लगा लेना है। देख सकते हैं मैं दोनों साइड अच्छे से तेल को लगा ली हूँ। और देखिए इसे मैं पलटूँगी अभी, अंदर से ये सीख चुका है। देखिए दोनों साइड से इसी तरीके से सेक लेना है रोटी को। रोटी देखिए थोड़ा सा और मैं इसे सेकूँगी। अभी मैं इसे निकाल लूँगी, अच्छे से ये सीख चुका है। मैं अभी दूसरा रोटी को भी इस पर सेक लूँगी तवे पे। अभी मैं इसे भी पलटूँगी दोनों साइड से, इसे भी सेक लेना है। अभी मैं इस पर भी लगा रही हूँ तेल। तेल को अच्छे से फैलाते हुए लगा लेना है रोटी पे। और इसे मैं पलट दी हूँ और अपोजिट साइड भी अच्छे से तेल को लगा ली हूँ। और इसे हाई फ्लेम पे ही सिकने देना है। देख सकते हैं बहुत ही प्यारा कलर एक साइड जो है ना आ चुका है और दूसरे साइड भी अच्छे से ये सीख चुका है। अभी मैं इसे निकाल लूँगी। अभी मैं एक बाउल ली हूँ, इसमें एक अंडे को तोड़ लेना है और इसमें मैं डालूँगी नमक। मैं इसमें थोड़ा सा नमक डाल रही हूँ और इसे अच्छे से मैं फेंट लूँगी। देखिए ये अच्छे से फिट चुका है। अभी जो गैस पे ना तवे को मैं चढ़ा दी हूँ, तवा गरम हो चुका है। अभी मैं इस पे डालूँगी तेल। तवा जो अच्छे से गरम होना चाहिए, तवा जो है ना अच्छे से गरम है। अभी मैं इसमें अंडे को डाल दी हूँ और थोड़ा सा मैं इसे फैला दी हूँ। देख सकते हैं ये बिल्कुल ड्राई नहीं होना चाहिए अंडा ऊपर से। और अभी मैं इस पे ऊपर से रोटी को चिपका लूँगी। अगर बहुत ज़्यादा ऑमलेट जो है ना सूख जाएगा तो अंडे में जो रोटी है वो चिपकेगा नहीं और अंदर से भी अच्छे से इसे सिकने देना है। देखिए बिल्कुल अच्छे से ये सीख चुका है। अभी मैं इसे निकाल लूँगी और एक और अंडा ली हूँ तोड़ के और इस पर मैं डालूँगी थोड़ा सा नमक और इसे अच्छे से फेंट लूँगी। आप अपने स्वाद के अनुसार नमक को डालिए और इसे बिल्कुल अच्छे से फेंट लेना है।
तवा गरम है, अभी मैं इसमें थोड़ा सा तेल डाली हूँ आधा चम्मच और इस पर अंडे को डाल दूँगी, अंडे के मिश्रण को। और इसे भी थोड़ा सा मैं फैला लूँगी, जिसे रोटी जो है ना, रोटी में एकदम परफेक्ट शेप में आ जाए अंडा। इस तरीके से देख सकते हैं मैं फैला ली हूँ और अभी मैं रोटी को इस पर चिपका लूँगी। अगर एकदम ड्राई हो जाएगा ऑमलेट तो रोटी पे चिपकेगा नहीं। और इसको हल्का प्रेस करके चिपका लेना है, देखिए। इस तरीके से बहुत ही अच्छा से ये चिपक गया है। अभी मैं इसे निकाल लूँगी। और अभी मैं इसी तवे पे डाली हूँ, देख सकते हैं एक चम्मच तेल। और मैं अभी एक प्याज और एक capsicum, थोड़ा सा हरा मिर्च, एक हरा मिर्च को काट ली थी। इन सबको हल्का भूनना है। प्याज, शिमला मिर्च और हरा मिर्च सबको मैं डाल दूँगी और इसे चम्मच से मैं भून लूँगी। आप चाहें तो कढ़ाई में भी भून सकते हैं, लेकिन ये तवी पे भी अच्छे से भून जाएगा। देखिए इस तरीके से इसको भून लेना है, ज़्यादा देर के लिए नहीं भूनना है, बस थोड़े एक से दो मिनट के लिए ही भूनना है। इसी तरीके से चलाते हुए इसे भूनना है, बस इसका कच्चापन थोड़ा सा दूर होना है। बहुत ज़्यादा इसे नहीं भूनिएगा, नहीं तो टेस्ट बढ़िया नहीं आएगा। देख सकते हैं इसे इसी तरीके से चलाते हुए मैं भून रही हूँ। ये अब अच्छे से भून चुका है, देख सकते हैं दो मिनट हो चुका है। अभी मैं गैस का फ्लेम ऑफ कर लूँगी। अभी मैं इस पर डाल रही हूँ, देख सकते हैं tomato sauce, और इसमें मैं मैं डालूँगी mayonnaise. एकदम ठेलिया स्टाइल टेस्ट आप चाहते हैं तो mayonnaise ज़रूर डालिए। अगर आपको कम सॉसेस पसंद है तो कम भी डाल सकते हैं। इन सबको अच्छे से मिक्स करते हुए पूरे रोल पे ना फैला लेना है इस तरीके से। देखिए एकदम ठेलिया स्टाइल आपको टेस्ट आएगा, घर पे ही बहुत जल्दी ban jata है। देखिए मैं बहुत अच्छे से इसे फैला रही हूँ। और अभी मैं इस पे लगाऊंगी जो शिमला मिर्च और प्याज भून के रखी थी ना, उसे सेंटर में इस तरीके से लगा लेना है। देखिए इस तरीके से सेंटर में ही डालना है। मैं दोनों रोल पे इस तरीके से फैला लूँगी शिमला मिर्च और प्याज को। इस, इसका टेस्ट ना बहुत ही बढ़िया आता है, तो एक बार इस तरीके से ज़रूर बनाइए। अभी मैं इसमें डालूंगी काली मिर्च का पाउडर, थोड़ा थोड़ा सा डालना है। देख सकते हैं मैं इस तरीके से चुटकी से डाल रही हूँ। और अभी मैं इसमें डाल रही हूँ नमक। नमक बहुत ज़्यादा नहीं डालिएगा क्योंकि सॉसेज में भी नमक होते हैं, तो मैं थोड़ा थोड़ा ही नमक को डाली हूँ। और अभी मैं इसमें डाल रही हूँ chat masala powder, थोड़ा थोड़ा सा ही chat masala powder डालना है। देखिए इससे टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है।
और अभी मैं इसे रोल कर लूँगी। मैं इसे देख सकते हैं इस तरीके से रोल कर ली हूँ। देखिए बहुत ही टेस्टी egg roll बहुत ही जल्दी तैयार हो जाता है। मैं इस पर टिश्यू पेपर से इस तरीके से फोल्ड कर लूँगी, जैसे मार्केट में मिलता है वैसे ही मैं इस तरीके से इसे फोल्ड कर ली हूँ। देखिए बहुत ही बढ़िया यमी egg roll बिल्कुल तैयार है। अब दूसरे वालों को भी इसी तरीके से फोल्ड कर लूँगी और इसमें भी टिश्यू पेपर से इस तरीके से देख सकते हैं रोल कर ली हूँ। एकदम ठेली स्टाइल egg roll बहुत ही जल्दी तैयार हो जाता है, देख सकते हैं। मैं इसे थोड़ा सा प्याज का सलाद और टोमेटो केचप के साथ साथ की हूँ। बहुत ही यमी टेस्टी egg roll तैयार है। अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you for watching.